हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने भरोसेमंद यूट्यूब चैनल पर। देश भर के लाखों पेंशन धारक लंबे समय से लड़ रहे थे हक की लड़ाई, इतनी कम पेंशन में नहीं हो पाता गुजारा, अभाव में जी रहे हैं पेंशन धारक। आगामी लोकसभा चुनाव पेंशन धारकों के लिए लेकर आया ढेर सारी खुशियां। आखिरकार केंद्र की मोदी सरकार ने पेंशन धारकों के लिए खोली खुशियों की तिजोरी। पेंशन धारकों की पेंशन बढ़ोतरी का सालों पुराना सपना हुआ पूरा। पेंशन में हर साल पंद्रह फीसदी का उछाल। रेल पेंशन भोगियों की भी पेंशन बढ़ोतरी का रास्ता हुआ साफ। इसी के साथ अठारह माह बकाया एरियर भुगतान जारी होने को लेकर, न्यूनतम पेंशन में बम्पर बढ़ोतरी को लेकर, पेंशन एरियर तीनों किस्त जारी होने को लेकर, ग्रेजुएटी की सीमा बढ़ाने को लेकर, पेंशन दुगनी होने को लेकर, महंगाई भत्ते में बढ़ोतरी को लेकर, न्यूनतम वेतन बढ़ोतरी को लेकर और पूर्व रिटायर्ड सैनिकों के पेंशन रिवीजन को लेकर अभी अभी बड़ी खुशखबरी निकल कर आ चुकी है। जानेंगे सभी खबरों को विस्तार से। सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि एक लाइक ही हमारी मेहनत का फल होता है। साथ में चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, ताकि कर्मचारियों, पेंशन भोगी और जवानों से संबंधित वीडियो को नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे सबसे पहले। तो चलिए जानते हैं खबरों को विस्तार से बिना किसी देरी के।
पेंशन बढ़ाने को लेकर लंबे समय से मांग चली आ रही है। अगर आप भी पेंशन का फायदा लेते हैं तो आज हम आपको एक बड़ी खबर सुनाने जा रहे हैं। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक सरकार की तरफ से पेंशन राशि को बढ़ाने की बात चल रही है। फिलहाल इस बीच न्यूनतम पेंशन राशि बढ़ोतरी को लेकर बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। आपको बता दें कि कर्मचारी भविष्य निधि संगठन ईपीएफओ की पेंशन योजना ईपीएस 95 के दायरे में आने वाले पेंशन भोगियों की न्यूनतम पेंशन पिछहत्तर सौ रुपये मासिक किए जाने समेत अन्य मांगों को लेकर पेंशन भोगी लंबे समय से मांग करते आ रहे हैं। कर्मचारी पेंशन योजना के तहत फिलहाल पेंशन भोगियों के लिए न्यूनतम एक हजार रुपये मासिक पेंशन निर्धारित की गई है। यह व्यवस्था सितंबर दो हज़ार चौदह से लागू की गई थी। समिति औद्योगिक, सार्वजनिक, सहकारी, निजी क्षेत्रों के सेवानिवृत्त कर्मचारियों को प्रतिनिधित्व करती हैं, जिन्होंने ईपीएस 95 पेंशन भोगी के रूप में जाना जाता है। इन्होंने राष्ट्र के विकास के लिए अपनी सेवा समर्पित की थी, लेकिन उन्हें बेहद कम पेंशन राशि के कारण गंभीर परिस्थितियों का सामना करना पड़ रहा है। एनएसी के अध्यक्ष कमांडर अशोक राउत ने कहा कि ये पेंशन भोगी बहुत ही कम पेंशन के कारण संकटपूर्ण परिस्थितियों में जी रहे हैं और अपने परिवार और समाज में अपनी गरिमा खो रहे हैं। पेंशन भोगी महंगाई भत्ते के साथ मूल पेंशन पचहत्तर सौ रुपये मासिक करने, पेंशन भोगी के जीवन साथी को मुफ्त स्वास्थ्य सुविधाएं और ईपीएस 95 के दायरे में नहीं आने वाले सेवानिवृत्त कर्मचारियों को भी इसमें शामिल कर पाँच हजार रुपये मासिक पेंशन देने की मांग कर रहे हैं। सरकार ने देश के पूर्व सैनिकों को बड़ा तोहफा दे दिया है। उनकी पेंशन में रिवीजन करने का फैसला किया है, यानी उनकी पेंशन बढ़ोतरी होने वाली है। इससे 2006 से पहले रिटायर्ड जवान और अफसरों की पेंशन बढ़ जाएगी। ये वो पेंशनधारी हैं जो पांच वेतन आयोग में पैंसठ सौ से दस हजार रुपये पे स्केल के लिए पेंशन पा रहे थे। ये रिवीजन एक जनवरी दो हज़ार सोलह से माना जाएगा। केंद्रीय और राज्य कर्मचारियों के लिए सात वेतन आयोग भी इसी तारीख से लागू है। All India Audit and Accounts Association का असिस्टेंट सेक्रेटरी जनरल हरिशंकर तिवारी ने जी न्यूज डिजिटल को बताया कि उससे उन पेंशनरों को ज्यादा फायदा होगा जिनकी रिटायरमेंट के वक्त सैलरी सत्रह हजार रुपये महीने से कम थी। केंद्र सरकार के पर्सनल डिपार्टमेंट जुलाई दो हज़ार उन्नीस में यह आदेश जारी किया था। इसके बाद प्रयागराज स्थित principal control of defence accounts ने इसे डिफेंस डिपार्टमेंट में लागू करने को कहा। इस रिवीजन में पेंशन के साथ परिवार पेंशन भी शामिल है। इसमें छियालीस रुपए की ग्रेड पे को कोरस्पॉन्डिंग ग्रेड पे माना गया है। यह संशोधन उन पेंशनरों के लिए जो पांच वेतन आयोग की सैलरी में रिटायर हुए हैं। रेलवे पेंशनरों के लिए अच्छी खबर आ चुकी है। केंद्र सरकार ने रेलवे के अलग अलग वेतन आयोग के अंतर्गत पेंशन पा रहे लोगों को बड़ी राहत देते हुए पेंशन को रिवाइज कर दिया है, यानी पेंशन में बढ़ोतरी का ऐलान कर दिया गया है। सरकार का कहना है कि इस संबंध में कई पेंशनों की दरखास्त और कुछ अदालती आदेश मिले थे। इसके बाद वही विभाग ने उस पर विचार किया और उसे रिवाइज करने का फैसला किया। Department of pension and pension welfare के डायरेक्टर डॉक्टर प्रमोद कुमार ने बताया कि इसका फायदा पांचवें, छठे और सातवें वेतन आयोग के तहत पेंशन पा रहे पेंशन धारकों को होगा।
आदेश के मुताबिक नौकरी पूरी कर रिटायर लोगों को और फैमिली पेंशन पाने वाले भी इसके दायरे के अंदर आएंगे। डॉक्टर कुमार के मुताबिक एक जनवरी उन्नीस सौ छियानवे, एक जनवरी दो हज़ार छह और एक जनवरी दो हज़ार सोलह के बाद पेंशन या फैमिली पेंशन पा रहे लोगों की पेंशन रिवाइज की जाएगी। कुछ ऐसे मामले हैं जहां कंपलसरी रिटायरमेंट पेंशन या कंपनसेट अलाउंस उस दर पर दिया गया हो जो पूरी पेंशन से कम है, वहां इसे अनुपातिक रिवीजन के तहत लागू किया जाएगा। फैमिली पेंशन की रकम में कोई कमी नहीं की जाएगी। देश में करीब पंद्रह लाख रेल पेंशन भोगी हैं। इसके साथ ही रेल मंत्रालय ने पेंशन भोगियों को पेंशन और पेंशन भोगी कल्याण विभाग के अधिकार क्षेत्र में लाने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। सरकार की मंजूरी का मतलब है कि पेंशन नियम जो केंद्र सरकार के सभी पूर्व कर्मचारियों को नियंत्रित करते हैं, रेलवे अधिकारियों पर भी लागू होंगे। अगली।
केंद्र सरकार की तरफ से राज्यसभा में जानकारी दी गई कि पूर्व सैनिकों को किस तरह से पेंशन दी जा रही है। सरकार ने यह भी बताया कि वो किस तरह से पेंशन के हकदार बनते हैं और कितना फायदा उन्हें मिलता है। सरकार की तरफ से पिछले कुछ वर्षों से पूर्व सैनिकों को मिलने वाली पेंशन स्कीम में बदलाव किए गए हैं। राज्यसभा में राज्य मंत्री द्वारा जानकारी दी गई कि सरकार की तरफ से बताया गया है कि पचास फीसदी पेंशन आखिरी बेसिक पे पर होती है और पूर्व सैनिकों की तरफ से निकाली जाती है। सर्विस पेंशन हासिल करने के लिए कमीशन ऑफिसर के लिए बीस साल की सर्विस और पंद्रह साल की सर्विस ऑफिसर रैंक से नीचे के सैनिकों की होती है। पूर्व सैनिकों की पेंशन में समय समय पर कई सेंट्रल पे कमीशन की तरफ से दी गई सिफारिशों के आधार पर बदलाव किए गए हैं। इसके अलावा कई सरकारी नीति से जुड़ी चिट्ठी को भी जारी किया गया है। इसी वजह से पेंशन और फैमिली पेंशन में इजाफा हुआ है। जो जानकारी सरकार की तरफ से दी गई है उसके मुताबिक भारतीय सेना, वायुसेना, नौसेना के पूर्व सैनिकों को इस तरह के पेंशन दिए जाने की सुविधा है। Retiring pension, service pension, retiring gratuity या सर्विस ग्रेजुटी, स्पेशल पेंशन या स्पेशल ग्रेजुटी, इनवैलिड पेंशन या इनवैलिड ग्रेजुटी, रिटायरमेंट ग्रेजुटी, मृत्यु gratuity, disability pension, war injury pension, ordinary family pension, special family pension, liberalised family pension, dependent pension, second life award of family pension, liberalised family pension, gratuity pension दी जाती है। पिछले साल पेंशनों पर अठारह हजार करोड़ रुपए एक रूप में खर्च किए गए थे। हालांकि इस बार हुई बजट राशि में कटौती का सैनिकों की पेंशन पर कोई असर नहीं पड़ेगा। बीच में ऐसी खबरें भी आई थी कि केंद्र सरकार सैनिकों को रिटायरमेंट की आयु बढ़ाने जा रही है, इसलिए बजट राशि में कटौती की गई। भारत में इस समय तीनों सेनाओं के करीब चौबीस लाख भूतपूर्व सैनिक हैं। अगली बड़ी खबर की बात करते हैं। देश भर के एक करोड़ पेंशन धारकों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी निकल कर आ चुकी है। अक्सर देखा गया है कि पेंशन भोगी अभाव में जीते हैं क्योंकि उनकी पेंशन काफी कम होती है। ऐसे में वो अपना गुजारा नहीं कर पाते हैं। उसी को देखते हुए संसदीय समिति ने सिफारिश दिया था कि पेंशन में पैंसठ साल से ही एडिशनल पेंशन का फायदा दिया जाए। अभी के नियम के हिसाब से अस्सी साल पूरी होने पर उनकी पेंशन में बीस फीसदी बढ़ोतरी की जाती है, लेकिन ऐसी बढ़ोतरी का कोई फायदा नहीं होता क्योंकि उतनी उम्र तक बहुत ही कम पेंशन धारक जिंदा रह पाते हैं। पेंशन धारकों की कठिनाई को देखते हुए संसदीय समिति ने एडिशनल पेंशन को लेकर केंद्र सरकार को दो प्रस्ताव दिए थे। पहला प्रस्ताव यह था कि हर साल पेंशन में एक फीसदी बढ़ोतरी की जाए। वहीं दूसरा प्रस्ताव था कि अगर सरकार हर साल एक फीसदी बढ़ोतरी नहीं कर पाती है तो हर पांच साल में पांच फीसदी बढ़ोतरी की जाए। संसदीय समिति ने देखा कि बहुत सारे पेंशन भोगी कठिनाई में अपना जीवन बिताते हैं, उसी को देखते हुए पेंशन में बढ़ोतरी की जानी चाहिए क्योंकि देश की आर्थिक स्थिति के हिसाब से पेंशन काफी कम है।
दूसरे देशों में पेंशन धारकों को अच्छी खासी पेंशन मिलती है, लेकिन भारत में पेंशन की मात्रा दर बहुत कम है। ऐसे में पेंशन भोगी अपना जीवन कैसे बिताएँगे, उसी को लेकर संसदीय समिति ने केंद्र सरकार के पास प्रस्ताव भेजा। संसदीय समिति की सिफारिश के बाद केंद्र सरकार ने सभी विभागों से पेंशन धारकों को डाटा मंगाया था। कितने पेंशन भोगी पैंसठ साल के हैं और कितने पेंशन भोगी सत्तर साल के हैं, कितने पेंशन भोगी पचहत्तर साल के हैं, इस प्रकार से विभागों ने डाटा केंद्र सरकार को सौंप दिया है और केंद्र सरकार ने इस डाटा को व्यय विभाग के पास मंजूरी के लिए भेज दिया है। व्यय विभाग की मंजूरी मिलते ही पेंशन धारकों की पेंशन में इस प्रकार से बढ़ोतरी कर दी जाएगी। अगली बड़ी खबर की बात करें तो सरकार ने देश के पूर्व सैनिकों को बड़ा तोहफा दिया है। उनकी पेंशन में रिवीजन करने का फैसला कर लिया गया है। इससे 2006 से पहले रिटायर्ड जवानों और अफसरों की पेंशन बढ़ जाएगी। वो पेंशनर हैं जो पाँचवें वेतन आयोग में पैंसठ सौ से दस हजार रुपए पे स्केल के लिए तहत पेंशन पा रहे थे। ये रिवीजन एक जनवरी 2016 से माना जाएगा। केंद्रीय और राज्य कर्मचारियों के लिए सात वेतन आयोग भी इसी तारीख से लागू है। All India Audit and Accounts Association के assistant secretary general Harishankar Tiwari ने जी बिजनेस डिजिटल को बताया कि उसके उन पेंशनरों को ज्यादा फायदा होगा जिनकी रिटायरमेंट के वक्त सैलरी सत्रह हजार रुपए से कम थी। केंद्र सरकार के पर्सनल डिपार्टमेंट ने जुलाई 2019 में यह आदेश जारी किया था। इसके बाद Prayagraj district principal controller of defence account ने इस डिफेंस डिपार्टमेंट में लागू करने को कहा। इस रिवीजन में पेंशन के साथ परिवार पेंशन भी शामिल है। इसमें छियालीस रुपए की ग्रेड पे को कॉरस्पॉन्डिंग ग्रेड पे माना गया है। यह संशोधन उन पेंशनरों के लिए है जो पाँच वेतन आयोग के तहत सैलरी पर रिटायर हुए थे। देश भर के लाखों पेंशनर के लिए एक बड़ी खुशखबरी है। दरअसल सरकारी कर्मचारियों की पेंशन में जल्दी ही इजाफा होने जा रहा है। सरकार पेंशन की लिमिट को बढ़ाने की तैयारी में है, जिसके बाद अब सरकारी कर्मचारी की पेंशन दुगनी हो जाएगी। फिलहाल इस मामले पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई चल रही है। अगर सरकार ये फैसला कर लेती है तो फिर इसकी सैलरी चाहे जितनी भी हो, लेकिन इसकी पेंशन की कैलकुलेशन पंद्रह हजार रुपये पर ही की जाएगी। ईपीएफओ की इस वेतन सीमा को खत्म करने का मामला चल रहा है। इसके साथ ही ईपीएफओ में पेंशन कैलकुलेशन पिछली सैलरी यानी हाई सैलरी पाने वाले लोगों पर भी की जा सकती है। ईपीएफओ के इस फैसले के बाद कर्मचारियों को मिलने वाली पेंशन में बम्पर इजाफा हो जाएगा, जिसके बाद पेंशनर को ज्यादा पेंशन का फायदा दिया जा सकेगा।